सास का घूंगट पार्ट थ्री को डॉक्टर के पास जाने से कौन रोगता है देखो सचिन के बापू दर्वाज़ की चाबी दे दो मुझे तुम्हारा दिमाग ठिकाने पर है पहले सर पर पल्लो रखो और अंदर जाओ आज तक मैंने आपका हर गलत फैसला सेर जुका कर स्विकार कर लिया देविका मरती है तो मर जाए लेकिन यह दर्वाज़ा नहीं खुलेगा तुम सारी औरतों को इस देविका नाम की भीमारी ने पांगल कर दिया है और इस भीमारी का अच्छी तरह से इलाज करना आता है मुझे वीना बेटी सुजाता बहू जाओ अंदर से देविका खुले कर आओ विमला ये बोलकर अपने पती के हाथ से चावी छीन लेती है तबी महंदर विमला का हाथ पकड़कर चावी विमला से चीन लेता है बादी घर के मर्दों से टक्कर लेकर आप अच्छा नहीं करी हो ये इस घर के संसकार नहीं है महंदर के बाद सुनकर कम्मो अपने पती के हाथ से चाबी छिनकर कहती है इस घर के संसकार क्या है? हम अच्छी तरह से जान गए हैं आज इस घर का दरवाजा खुलकर रहेगा और देवीका डक्टर के पास जाकर रहेगी भाबी ये लो दर्वाजा खोलो विमला ताला खोल देती है तबी वीना और सुजाता देविका को लेकर आ जाती है घर की सारी औरते देविका को लेकर घर से जा रही होती है कि तबी सुजाता का पती मोहन उससे कहता है सुजाता, तुम देविका को लेकर इस घर से निकल तो रही हो लेकिन याद रखना, अगर तुमने एक कदम भी बहाँ निकाला तो वापस इस घर में मत आना मैं देविका के साथ अस्पताल भी जाऊंगी और वापस इस घर में भी आऊंगी मोहन को अपनी पत्ती से इस तरह बाद करता दे, कल्यार मीना से कहता है मुझी कोई फर्क नहीं पड़ता तुमने आज तक किया ही क्या है मेरे लिए तुम खुद घर जमाय बनकर मेरे घर में रह रहे हो कभी साव रुपी के साड़ी दिलाई है मुझे मेरे आने से पहले मेरा घर छोड़कर निकल जाना समझे ये बोलकर वीना और घर की सभी औरते देविका को अपने साथ अस्पताल ले जाती है महा जाने की बाद डॉक्टर जल्दी से देविका का चेक अप करता है चेक अप करने की बाद वो गुस्से से कहता है ये क्या किया है तुमने क्या हुआ डॉक्टर साहब आपकी बहु की इतनी ज्यादा हालत खराब है और उन्हें चोड भी लगी है फिर भी आपने उन्हें हॉस्पिटल नाने में इतना लेट कर दिया आपको तीन दिन पहले ही ने हॉस्पिटल में एड्मिट करवाना चाहिए था हमसे गलती हो गए डक्टर साहब लेकिन आप जल्दी कुछ करिए हमारी बहु और उसके बच्चे को बचा लीजे देखे अभी कुछ भी कहपाना मुश्किल है हम मा और बच्चे में से किसी एक को ही बचा सकते हैं आप सोच लो किसे बचाना है डक्टर साहब आप देविका को बचाईए उससे कुछ नहीं होना चाहिए देखे हमें देविका का आपरेशन करना पड़ेगा आप इनके पते को बलाईए हमें कुछ पेपर पर साइन करवाना है डक्टर की बात सुनकर सभी औरते सोच में पड़ जाती है तबी वीना कहती है डक्टर साहब इनकी पती नहीं आ सकते ये इनकी सास है विमला देवी आप इनसे साइन करवा लीजिए लेकिन पेशिंट की हालत इतनी नाजुक है इनके पती है कहाँ वो अपने आदमी होने का धर्मनी बार आहा है पती धर्मन के बारे में उसे कुछ नहीं पता डक्टर साहब वो नहीं आएगा क्या क्या करना है आप मुझे बताएए थोड़ी दिर बार डक्टर देविका का उपरेशन शुरू कर देते हैं जब वो उपरेशन थेटर से बाहर आते हैं तो कहते हैं आप लोगों की किस्मत अच्छी है देविका भी सुरक्षित है और उसका बच्चा भी डक्टर बेटा हुआई या बेटी सब लोग बहुत खुश होते हैं कुछ दिन तक देविका उसी हॉस्पिटल में रहती है और उसके ससुराल की औरतों ने उसका बहुत ध्यान भी रखा अब देविका कुछ हद तक ठीक हो गई डॉक्टर ने देविका को घर जाने की इजासत दे दी लेकिन सबी सोच में पढ़ गये हम भाबी को घर ले तो जाए लेकिन मा आपको घर का माहुल पता है न देविका भाबी अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई भाबी वहां आराम नहीं कर पाएंगी और पता नहीं घर की सारे आदमी हमारे साथ क्या करेंगे मा क्या हम डक्टर से बात करके देविका को थोड़ी दिन और यहां नहीं रख सकते जब वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी तो उसे यहां से ले जाएंगे ये बात सुनकर विमला सूच में पढ़ जाती है तभी कम्हो कहती है तुम दोनों ठीक कह रही हो मैं अभी डक्टर से बात कर लेती है कम्हो डक्टर से बात कर लेती है और देविका कुछ दिन में बिल्कुल ठीक हो जाती है देविका अपने बच्चे को गोध में लिए बाकी आउर्तों के साथ अपनी ससुराल जाती है लेकिन घर के सभी आदमी उन्हें दर्वाजे पर ही रोक देते हैं जाओ मैं अपने माई के मैं जब तक जाओं यहां रह सकती हूँ अगर आपने मुझे इस घर में आने से रोका तो मैं आपकी पुलिस में शिकायत कर तूँगी वीना इन सब की तरद तुमारा भी दिमाग खराब हो गया है अब मैं तुम्हें बिल्कुल बरदाश्ट ही करूँगा तुम्हें ऐसी सजा दूँगा कि तुम याद रखोगी सजा बाद में देना पहले मेरे घर से बाहा निकलो खुद पुरी जिंदगी में एक घर नहीं खरीद पाए और मुझे सिबक सिखाने की बात बोल रहे हो देखो विना तुम इस घर की बेटी जरूर हो लेकिन कल्याण इस घर में ही रहेगा उसने बहुत कुछ किया है इस घर के लिए लेकिन तुम अब यहाँ नहीं रह सकती क्यों नहीं रह सकती इस घर पर मेरा उतना ही हक है जितना सचीन का देश की कानून ने मुझे यह हक दिया है अगर मैं चाहूं तो कोट का सहरा लेकर इस जायदात का आदा हिस्सा ले सकती हूं और हाँ कल्याण तुम से तलाग भी ले सकती हूं वीना देवी का के साथ रह रहकर तुम्हारा दिमाग भी खराब हो गया है और कम्मो मैंने तुम से कितना मना किया घर से बाहर मत जाओ देवी का की मदद मत करो लेकिन तुमने मेरी एक नहीं सुनी अब तुम इस घर से और मेरी जिंदगी से चली जाओ ये कदम उठा कर तुमने बिलकुल अच्छा नहीं किया ये कदम तो मुझे उस समय उठाना चाहिए था जब मैं माँ बनने वाली थी आपके जूठे गार और गलतनी आमों की वेज़े से मैंने अपने दो-दो बच्चे खो दिये अगर उस समय में दाई अम्मा से इलाज ना कराती है और हास्पिटल चली जाती तो सचीन के पराबर मेरे भी दो बेटे होते सभी पती इस बात पर अड़े हुए थे कि वो अपनी अपनी पत्नियों को घर के अंदर नहीं आने देंगे देविका बहुत देर तक सबकी बाते सुनती रही फिर उस दे अपने पती से कहा सचीन तुमारे घर के आदमियों की बात तो मैंने सुन ली अब तुम बताओ तुमारा क्या फैसला है देविका मुझे माफ कर दो मैं तुमारे लिए कुछ नहीं कर सकता मैं मजबूर हूँ मुझे पताता सचीन तुमारा यही जवाब होगा मुझे अपने आप पर हैरानी है कि मैंने बिना रेड की हड़ी वाले आदमे से प्यारी क्यों किया शादी क्यों की अब मैं आप सबसे बस आखरी बार पोच रही हूँ तुम हमें अंदर आने दे रहे हो या नहीं या मैं पुलिस को फोन करूँ देविका आज तक हमारे गाओं में पुलिस ते कभी कदम नहीं रखा और तु हमारे घर के दर्वाजे पर पुलिस को लेकर आएगी तेरे हम्मत कासे हुई ये बात करने की आज तक इन ओरतों ने घर से बाहर कदम नहीं निकाला था और दो चार दिन में तुने इन सब को इनके अधीका और भी याद करा दिये अब तो तुम बिल्कुल इस घर में नहीं आ सकते घर की ओरते घर के बाहर खड़ी थी और घर के आदमी घर के दर्वाजे पर उनकी लड़ाई देखकर पूरा गाउं एकठा हो गया देविका को अस्पताल पहुँचा कर घर की ओरतों ने काम तो अच्छा किया इस काम से देविका और उसके बच्चे की जान भी बच गई लेकिन इनकी जान बचाने की कीमत घर की ओरतों को कैसे चुकानी होगी इसके लिए आपको आने वाला एपिसोड देखे